आज सत्गुरुवार के वर्दानी दिवसकी आपको धेर सारी शुबकामना है ओम श्यांती साथ मार्च दोहजार जोबिस के इश्वरिय महवाक्य पहले सुनते हैं मुरली के मुख्य पोइंट्स बाबा ने कहा तुम बच्चे ही कहते थे कि बाबा आकर इस पतित दुनिया को खलास कर नई पावन दुनिया बनाओ इसलिए पारलोकिक बाप आकर तुम्हारे लिए फर्स्ट क्लास सत्यूगी फैमिली प्लैनिंग करते हैं वैसे भी इस कांटों के जंगल को समाप्त कर फूलों का बगीचा बनाना यह धन्दा एक बाप का ही है बाप जो सच्ची गीता सुनाते हैं इससे ही एक सत धर्म की सापना होती है गीता है ही फैमिली प्लैनिंग का शास्त्र यह बात तुम्हें सब को समझानी है परंतु बोल में वह रुहाब होना चाहिए तुम बेपरवाह होकर वानी चलाओ तुम्हें सब का ध्यान बाप की तरफ खिचवाना है फिर बाबा ने कहा इस सारे भंभोर को आग लगनी है तो बाप ओडिनेंस निकालते हैं इसका महाशत्रू पर विजे पहनो यह तुम्हारा बड़ा भारी दुश्मन है लेकिन दुनिया वाले इसे अपना मित्र समझते हैं यह मंजिल बहुत बड़ी है अगर विश्व का मालिक बनना है तो कभी कोई के नाम रूप को नहीं देखना अगर आत्मा भाई भाई को देखेंगे तो कभी अवस्था बिगडेगी नहीं अभी बाब तुमको अच्छे कर्म करना सिखला रहे हैं क्योंकि कर्मों की गती ही तो चलती है ना उच्छ कर्म करेंगे तो उच्छ बनेंगे नहीं तो जाडू लगाना पड़ेगा और लास्ट में बाब ने कहा यहां सब आसुरी नींद में सोय पड़े हैं अब तुम्हें उनको जगाना है यह इश्वरिय धंदा तुम बच्चों को करना चाहिए गोरा बनकर औरों को भी आप समान बनाना है तभी तो बाप प्यार करेंगे सर्विस ही नहीं करेंगे तो मिलेगा क्या और अब सुनते हैं महाबाक्यों को विस्तार से मुरली का सार मीठे बच्चे बाप का करतव्य है कांटों के जंगल को खलास कर फूलों का बगीचा बनाना इससे ही नंबर वन फैमिली प्लैनिंग हो जाती है प्रश्न फैमिली प्लैनिंग का फ्रस्ट क्लास श उत्तर गीता है फैमिली प्लैनिंग का फ्रस्ट क्लास शास्र क्योंकि गीता दवारा ही बाप ने अनेक अधर्म विनाश कर एक धर्म स्थापन किया गीता में ही भगवान के महवाक्ये हैं काम महाशत्रू है जब काम शत्रू पर जीत पा लेते हैं तो फैमिली प्लैनिंग स स्वत्य हो जाती है यह एक बाप का ही काम है किसी मनुष्य का नहीं ओम शान्ति शिव भगवान वाज बाप बैठ रुहानी बच्चियों को समझाते हैं इस दुनिया को तो आसुरी दुनिया जरूर कहेंगे नई दुनिया को दैवी दुनिया कहेंगे दैवी दुनिया में बहुत थोड़े रहते हैं. अब यह राज भी किसको समझाना चाहिए? जो फैमिली प्लैनिंग के मिनिस्टर होते हैं, उन्हों को समझाना चाहिए. बोलो, फैमिली प्लैनिंग की ड्यूटी तो गीता के कथन अनुसार एक बाप की ही है. गीता को तो सब मानते ही हैं. गीता है ही फैमिली प्लैनिंग का शास्त्र. गीता से ही बाप नई दुनिया की सापना करते हैं. यह तो ओटोमेटिकली ड्रामा में उनका पार्ट नूंधा हुआ है. बाप ही आकर के आदी सनातन देवी देवता धर्म की सापना करते हैं. अथ्वा प्योर नेशनलिटी की सापना कर होते हैं. अपने को देवी देवता धर्म का ही कहेंगे. गीता में भगवान साफ बतलाते हैं कि मैं आता ही हूँ एक धर्म की सापना करने बाकी अनेक सब धर्मों का विनाश करने. तो इससे फैमिली प्लैनिंग नंबर वन हो जाएगी. सारी सृष्टी पर जेजेकार हो जा अब तो बहुत मनुष्य होने के कारण बहुत किचड़ा हो पड़ा है. वहां के जानुवर पंची आदी सब फर्स्ट क्लास होंगे. जो देखने से ही दिल खुश हो जाए, दरने की बात नहीं. बाप बैठ समझाते हैं, तुमने मुझे बुलाया ही इसलिए हैं कि आकर फै फैमिलीज को वापिस ले जाओ, पावन फैमिली की सापना करो. तुम सब कहते थे, बाबा आकर पतित दुनिया खलास कर नई पावन दुनिया बनाओ. ये बाप की ही प्लैनिंग है. देखने से ही दिल खुश हो जाए. लक्ष्मी नारेण को देखने से तुम्हारी दिल प्रजा सब फर्स्ट क्लास होते हैं तो यह फैमिली प्लैनिंग की युक्ति ड्रामा में नोंधी हुई है तुम बच्चों को समझाना है पार लौकिक बाप तो सत्यूगी प्लैनिंग फर्स्ट क्लास करते हैं काटों के जंगल को ही खलास कर देते हैं इस सारे भंभोर को आग लग जाती है, यह धन्दा तो बाप का ही है, तुम कुछ भी नहीं कर सकते हो, कितनी भी मेहनत करो, सक्ससफुल कोई हो न सके, बाप कहते हैं, जिस काम विकार को तुम अपना मित्र समझते हो, वह बड़ा भारी दुश्मन है, बहुत हैं, जो उनके मित्र बन जाते हैं, बाप ओडिनेंस निकालते हैं, तुम इस पर विजे पहनो, तुम समझाओ, बाप कहते हैं काम महाशत्रू है, बिचारों को पता ही नहीं कि फैमिली प्लैनिंग कैसे हो रहा है, यह तो कल्प कल्प बाप करते हैं, ड्रामा नुसार, फिर यह होना ही है, सत्युग में बहुत थोड मनुष्य होते हैं, इसमें फिकर की कोई बात नहीं, बाप प्रैक्टिकल में यह काम कर रहे हैं, वो लोग कितना माथा मारते हैं, एजुकेशन मिनिस्टर को भी समझाओ, अभी के कैरेक्टर्स कितने खराब हैं, देवताओं के कैरेक्टर्स कितने अच्छे थे, तुम इन देवताओं के राज्य में एक धर्म, एक राज्य, एक भाशा थी। कितने थोड़े मनुष्य थे। परन्तु ऐसे युक्ति से बोलना बहुत थोड़ों को आता है। वे रुहाब नहीं रहता है। उन्हों को यह लक्ष्मि नारेन का चित्र दिखाना चाहिए। यह फैमि बाबा नहीं कहा है यह लक्ष्मि नारेन का चित्र हमेशा फ्रंट में रखो और बत्तियां आदी खूब लगाओ। प्रभात फेरी में यह ट्रांस लाइट का चित्र हो जो एकदम क्लियर कोई भी देख सके। बोलो हम यह फैमिली प्लैनिंग कर रहे हैं। यथा राजा र आनी तथा प्रजा, डीटी डानेस्ट्री की स्थापना हो रही हैं। बाकी सब विनाश हो जाएंगे। तुम कहते भी हो कि हे पतित पावन आओ, हमको पावन बनाओ। सो तो बाप ही बना सकते हैं। एक देवी देवता धर्म ही पावन होता है। बाकी सब खत्म हो जाते है बोलो, शिव बाबा के हाथ में ही यह प्लैनिंग है। सत्युग में यह प्लैनिंग हो जाती है। वहाँ है ही देवतावन्ष, शुद्र होते नहीं। यह तो बड़ी फर्स्ट क्लास प्लैनिंग है। बाकी सब धर्म खलास हो जाएंगे। इस बाप की प्लैनिंग को आकर स तुम्हारी यह बात सुनकर तुम पर बहुत कुर्बान जाएंगे यह मिनिस्टर आदी निर्विकारी प्लैनिंग बना कैसे सकेंगे बाप जो उच्च तेउच भगवान है वे आते ही हैं यह प्लैनिंग करने बाकी सब अनेक धर्मों को खलास कर देते हैं यह बात है ही बेहद के बाप के हाथ में पुरानी चीज को नया बना देते हैं बाप नई दुनिया की सापना कर पुरानी का विनाश कर देते हैं यह ड्रामा में नूद हैं समझाना चाहिए बहनों और भाईयों इस स्रिष्टी चकर के आदी मध्य अंत को तुम नहीं जानते हो बाप बतलाते हैं सत्युग आदी में ना इतने मनुष्य होते हैं ना फैमिली प्लैनिंग आदी की बात ही करते हैं पहले तुम स्रिष्टी के आदी मध्य अंत को आकर समझो सदगती दाता बाप ही है सदगती अर्थात सत्युगी मनुष्य पहले पहले यह देवी देवता बहुत थोड़े थे फर्स्ट क्लास धर्म था बाबा फूलों की फर्स्ट क्लास प्लैनिंग बनाते हैं काम तो महाशत्रू है आजकल तो इनके पिछाडी प्राण भी दे देते हैं कोई की किसके साथ दिल होती है माबाप शादी नहीं कराते हैं तो बस घर में ही हंगामा मचा देते हैं यह है है ही गंदी दुनिया सब एक दो को कांटा लगाते रहते हैं सत्युग में तो फूलों की वर्षा होती है तो ऐसे ऐसे विचार सागर मंथन करो बाबा इशारा देते रहते हैं तुम इनको रिफाइन करो चित्र भी भिनभिन प्रकार के बनाते हैं ड्रामा अनुसार जो कुछ होता है वह ठीक है किसको समझाना भी बहुत सहज है सबका ध्यान बाब की तरफ खिजवाना है बाब का ही यह काम है अब बाब उपर में बैठा हुआ यह काम करेगा नहीं कहते भी हैं जब जब धर्म की गलानी होती है आसुरी राज्य होता है तब तब आकर इन सब को खलास कर दैवी राज्य की सापना करता हूँ मनुष्य तो अज्यान की नेद में सोई पड़े हैं यह सब विनाश हो जाएगा जो निर्विकारी बनते हैं उनकी ही फैमिली आकर राज्य करती है गायन भी है ब्रह्मा दवारा सापना किसकी इस फैमिली की यह प्लैनिंग हो रही है ब्रह्मा कुमार ब्रह्मा कुमारियां पवित्र बनते हैं तो उन्हों के लिए जरूर पवित्र नई दुनिया चाहिए यह पुरुशोत्तम संगम युग बहुत छोटा है इतने थोड़े समय में कितनी अच्छी प्लैनिंग कर देते हैं बाप सबका हिसाब किताब जुक्तु कराए अपने घर ले जाते हैं इतना सारा किचडा वहां नहीं ले जाएंगे छीछी आत्माई जा न सके इसलिए बाप आकर गुल-गुल बना कर ले जाते हैं मैं एक धर्म की सापना करने तुमको रिहर्सल करा रहा हूं। यह फैमिली प्लैनिंग किसने की। बाप कहते हैं मैं कल्प पहले मिसल अपना कारे कर रहा हूं। पुकारते भी हैं। पतित फैमिली से बदल कर पावन फैमिली सापन करो। इस समय सब हैं पतित। शादियों पर लाखों खर्चा करते हैं। कितना शाद माना करते हैं। और ही पावन से बदल पतित बन जाते हैं। तुम बच्चों को अब यही इश्वरिय धंदा करना चाहि सब आसुरी नींद में सोय पड़े हैं। उनको जगाना चाहिए। गोरा बनकर औरों को भी बनाए। तो बाप का प्यार भी जाए। सर्विस ही नहीं करेंगे तो मिलेगा क्या। कोई बादशाह बनते हैं तो जरूर कोई अच्छे कर्म किये हैं। यह तो कोई भी समझ सकते हैं। यह राजारानी हैं हम दास-दासिया हैं तो जरूर आगे जनम में कर्म ऐसे किये हैं। बुरे कर्म करने से बुरा जनम मिलता है. कर्मों की गती तो चलती रहती है. अब बाप तुमको अच्छे कर्म करना सिखलाते हैं. वहां भी ऐसे जरूर समझेंगे कि अगले जनम के कर्मों अनुसार ऐसे बने हैं. बाकी क्या कर्म किये हैं वेह नहीं जानेंगे कर्म गाये जाते हैं जितना जो अच्छा कर्म करते हैं वेह उंच पदपाते हैं उंच कर्मों से ही उंच बनते हैं अच्छे कर्म नहीं करते हैं तो जाडू लगाते हैं भरीड होते हैं कर्मों का फल तो कहेंगे ना कर्मों की थ श्रीमत से अच्छे कर्म होते हैं, कहां बादशाह, कहां दास-दासियां, बाप कहते हैं अब follow father, मेरी श्रीमत पर चलेंगे तो उंच पद पाएंगे, बाप साक्षतकार भी कराते हैं, यह मम्मा, बाबा, बच्चे इतने उंच बनते हैं, यह भी कर्म है न, बहुत बच्चि को होगा, अच्छी तरह पढ़ेंगे, लिखेंगे, तो नवाब बनेंगे, रुलेंगे, पिलेंगे, तो होंगे खराब, यह तो उस पढ़ाई में भी होता है, भगवानु आज, इस समय सारी दुनिया कामचिता पर जल मरी है, कहते हैं स्री को देखने से अवस्था बिगड बाप कहते हैं नाम रूप देखो ही नहीं, तुम भाई भाई को देखो, बड़ी मंजिल है, विश्व का मालिक बनना है, कभी किसकी बुद्धी में नहीं होगा, यह लक्ष्मि नारण विश्व के मालिक कैसे बने? बाप कहते हैं मैं तुमको स्वर्ग का मालिक बनाता हूँ, यह लक्ष्मि नारण सर्व गुण संपन्न थे, आजकल जिनका तुम नया बलड समझ से हो, वह क्या करते रहते हैं? क्या गांधी जी यह सिखा कर गए? राम राज्ये बनाने की भी युक्ती चाहिए, यह तो बाप कही काम है, बाप तो एवर पावन है, तुम फिर 21 जन्म पावन रहें, फिर 63 जन्म पतित बन जाते हो, समझाने में इतना मस्त बनना चाहिए, बाप बच्चों को समझाते रहते हैं, बच्चे पावन बनो, अच्छा मीठे मीठे, सिकी लधे बच्चों प्रती, मात पिता, बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग, रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते, रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को नमस्ते, नमस्ते, गुड मॉर्निंग, धारना के पहली पोइंट अपनी अवस्था सदा एक रस अडोल बनाने के लिए किसी के भी नाम रूप को नहीं देखना है। गोरा बन कर दूसरों को बनाना है। प्रिये भोले बच्चे हैं। भोले अर्थात जो सदा सरल स्वभाव, शुब भाव और स्वच्चता संपन्न मन और कर्म दोनों में सच्चाई और सफाई वाले हैं। ऐसे बच्चे आकर्षन मूर्त बन बाप को भी अपने उपर आकर्षित करते हैं। भोलानात बाप ऐसे सरल स्वभाव भोले बच्चों के गुणों की माला सिम्रन करते हैं। भगवान को भोला पन प्यारा है। आप बच्चों ने अपने भोले पन सही भगवान को मोह लिया। उन्हें अपना बना लिया। स्लोगन अपने चहरे और चलन से गुणव शक्तियों की गिफ्ट बाटना ही शुब भावना शुब कामना है। अपने चहरे और चलन से गुणव शक्तियों की गिफ्ट बाटना ही शुब भावना शुब कामना है। अच्छ आज जो हम ग्यान मोती सुनेंगे उसमें बाबा कह रहे हैं कि अंत समय का सामना करने के लिए तुम्हें मास्टर महाकाल बनना पड़ेगा। तो इसके लिए हमें कौन सा पुरुशार्थ करना है यह जानने के लिए उपर दिये गए बोक्स पर क्लिक करें। झाल